Hello everyone, welcome back. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि जो स्ट्रेडल रहता है उसके ऊपर हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि हमें कौन सा यहाँ पे कॉल बाय करना चाहिए या तो फिर पुट बाय करना चाहिए, BREAKOUT कैसे कंफर्मेशन कर सकते हैं और हमारी एंट्री कैसे हो सकती है। ऑप्शन बायर भी हो तो भी आप यहाँ पे ऑप्शन ले सकते हो। ज़्यादातर क्या होता है दोस्तों, अगर आप ऑप्शन बाय करते हो तो आपके लिए आइडियल रहता है मंथली ऑप्शन। अगर आप मंथली ऑप्शन में बाय करते हो तो वहाँ पे आपको प्रॉफिट का चांस ज़्यादा है, क्योंकि वो रिएक्ट करेगा सेम एज अ फ्यूचर, तो वहाँ पे आपको एक बेनिफिट रहेगा। तो अभी इसको हम एग्जाम्पल के लिए रखेंगे ये 17,000। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो यहाँ पे जो 17,000 आप देख रहे हो, ये मैंने यहाँ पे हिस्टोरिकल प्राइस रखा है, जो है ट्वेंटी नाइन्थ को जो हमारा एक्सपायरी था उस दिन का रखा है। यहाँ पे 17,000 पे देखेंगे तो काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे प्रीमियम बना हुआ है, दोनों साइड अगर देख सके तो। तो टोटल होता है इसका जो प्रीमियम हो रहा है 250 के आसपास अभी बन रहा है। तो इसको अगर यहाँ पे बाय करना है तो किस लेवल पे बाय कर सकते हो। दूसरा यहाँ पे कह सकते हैं कि नहीं, हमें अगर 17,000 नहीं लेना है जो अभी हाईएस्ट हुआ है, अगर आपको यहाँ पे 17,100 का लेना है ओ आई तो भी आप ले सकते हो। तो उसमें आपको क्या ध्यान में रखना है कि इसका टोटल है जो है 132 एंड 90 जो होगा आपका 220 के आसपास। तो जब आप चार्ट ओपन करोगे तो आपका वहाँ पे 220 होगा। जैसे मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए कर देता हूँ, यहाँ पे स्ट्रेडल चार्ट मैंने ओपन किया, यहाँ पे मैं 17,100 कर देता हूँ दोनों साइड, और फिर मैं इसको शो कर देता हूँ। तो जब यहाँ पे ये क्लोज हो रहा था इस प्राइस पर था, तो इसका जो आइडियल BREAKOUT होता है वो इस लेवल के आसपास रहता है 243। मार्केट ने क्या किया, एक शूटअप किया गैप अप के साथ, फिर हमारा जो नेक्स्ट BREAKOUT आ रहा है उस लेवल यहीं से इसने एक रिवर्सल लिया। तो जब वापस नीचे आ रहा है तो हमें देखना है कि क्या हमारा जो प्रीवियस ये रेजिस्टेंस था वो एक क्या हमारा सपोर्ट का काम करेगा कि नहीं। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक हमें सपोर्ट मिला है। मैं इसको यहाँ पे, तो ये जो होगा हमारा एक सपोर्ट का काम करेगा। फर्स्ट ये क्या है, हमारा रेजिस्टेंस है, दूसरा ये हमारा एक सपोर्ट है इस लेवल के आसपास, और फिर हमें यहाँ पे तो हमारा जो आइडियल जोन रहेगा बाय जोन वो यहाँ पे कहीं पे इस दोनों के बीच में रहेगा अगर ये होल्ड कर जाता है तो। अब अगर आप चार्ट पे जाते हो तो चार्ट में आपको क्या देखना है, यहाँ पे हिस्टोरिकल चार्ट मैंने लगाया 17,100 का, यहाँ पे हम कर देते हैं कॉल और इसको मैं शो कर देता हूँ।
तो जैसे यहाँ पे आते हैं ये ये हमने थर्टी फर्स्ट का ही लगाया हुआ है। तो ये कंसोलिडेशन जब यहाँ पे हो रहा था दस चालीस से लेके यहाँ पे करीबन ग्यारह बीस तक, तो ये पूरा कंसोलिडेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो स्ट्रेडल में क्या होता है कि जिस साइड भी BREAKOUT होता है दोस्तों, उस साइड का आपको यहाँ पे कॉल या पुट लेना है। अगर यहाँ पे समझो मार्केट नीचे जा रहा है और आपका ये प्राइस यहाँ पे BREAKOUT हुआ है तो आपको उस टाइम पुट लेना है। पर इस बार क्या हो रहा था, मार्केट BREAKOUT दिया था ऊपर की साइड, तो आपको वहाँ पे कॉल देखना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे देखते हो, अगर आप रिस्की ट्रेडर हो तो यहाँ पे भी छोटा सा रिस्क ले सकते हो कि ये जो कंसोलिडेशन हो रहा था उसका हाई जो निकलता है वहाँ पे आप बाय करोगे, नहीं तो आप इस लेवल का वेट कर सकते हो कि इसके ऊपर निकला तो मैं फिर से बाय करूंगा, इसके ऊपर निकला तो फिर आपका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो भी आपको यहाँ पे चार्ट पे ही दिखेगा, जो आप देख रहे हो ये वाला। तो यहाँ पे एक लाइन बना देते हो, तो यानी कि जब ये प्राइस के आसपास आएगा मैं मेरा प्रॉफिट बुक करूंगा। तो यहाँ पे कंसोलिडेशन हो चुका है। अब यहाँ पे जो BREAKOUT आएगा वहाँ पे आपको चार्ट में देखना है कि यहाँ पे इस लेवल के आसपास BREAKOUT आया था बारह बजे के ग्यारह चालीस के आसपास। यहाँ पे कौन सा टाइम है, ग्यारह करीबन ये BREAKOUT का टाइम देखें तो बारह तीस है और यहाँ पे ये जो पॉइंट है वो ग्यारह तीस है। तो ये जो पॉइंट है यहाँ पे ये BREAKOUT आया है जो कंसोलिडेशन का, जिसका प्राइस था यहाँ पे दो सौ पंद्रह। बारह तीस का जो प्राइस है वो यहाँ पे है, जिसका प्राइस है BREAKOUT का टू थर्टी एट। तो मार्केट गया कहाँ तक, ये लेवल तक थ्री हंड्रेड तक। तो ये जो आपका सेवेंटी टू एटी पॉइंट है यहाँ पे आपको ऑप्शन बाय में पैसा मिल सकता है। कंफर्मेशन के लिए आप देख सकते हो कि यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट कम हो रहा है, तो ये डेफिनेटली है कि ये शॉर्ट कवरिंग है वो यहाँ पे आपको ऊपर की साइड लेके जाएगा। यहाँ पे आपको डबल टॉप मिल गया जो आपका रेजिस्टेंस है, यहाँ पे भी आपको डबल टॉप मिल गया, तो आप यहाँ पे एक बार प्रॉफिट बुक कर सकते हो। तो इस हिसाब से आपका यहाँ पे बनता है कि स्ट्रेडल के हिसाब से आप कैसे लॉन्ग शॉर्ट कर सकते हो। मानो अगर आपका यहाँ पे ये सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड चार्ट है, अभी यहाँ पे आपको ऑप्शन सेल करना है, तो आप क्या कर सकते हो कि जब तक ये ये लेवल नहीं निकलता है तब तक आप यहाँ पे शॉर्ट के साइड यानी बैठ सकते हो। ये स्ट्रेडल का प्राइस है, तो यहाँ पे आपको कॉल शॉर्ट करना है तो आपके लिए यही रहेगा कि जो लास्ट हमारा फ्राइडे का हाई था वो आपके लिए एसएल रहेगा। और यहाँ पे इसने फिर से BREAKOUT दिया तो कॉल में और ऊपर जा सकता है, तो आपको यहाँ पे ढूंढना है कि हमारा नेक्स्ट रेजिस्टेंस कौन सा है जो आएगा फोर फोर्टी। ये जो अमाउंट है वो टोटल अमाउंट है दोस्तों, यानी कि हम यहाँ पे जो देख रहे हैं अभी आ, मैंने कोई चेंज किया ऐसा है, ओके मैं इसको वापस यहाँ पे ऑप्शन चेंज करता हूँ। तो ये जो सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का प्राइस है ये टोटल वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड पे। इसको मैं निकालता हूँ, ये आप देख रहे हो ना अभी 315 के आसपास जो ये आपका टोटल है 17,100, ये आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ये जिस साइड यहाँ पे BREAKOUT देगा तो कॉल्स के अभी हम ऊपर की साइड जा रहे हैं तो आपका कॉल प्राइस यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, तो उस साइड आपको यहाँ पे ट्रेड लेना है। और शॉर्ट कर रहे हो तो भी आपको ध्यान में रखना है कि जब तक इसके ऊपर नहीं जाता है आप फिर से लॉन्ग नहीं कर सकते हो। पर हाँ, अगर रिस्क लेना है तो छोटा सा रिस्क लेके शॉर्ट कर सकते हो। और फिर यहाँ पे आप देखोगे तो ये लेवल के आसपास आता है तो फिर से आप आपका जो शॉर्ट है वो भी कवर कर सकते हो। तो इस तरह से आप आपका स्ट्रेडल के हिसाब से लॉन्ग और शॉर्ट कर सकते हो। अगर फ्यूचर में मेरे पास कोई एग्जांपल आएगा शॉर्ट का तो मैं वो भी आपको बता दूंगा। तो आप अभी क्या कर सकते हो कि बैंक निफ्टी अगर देखते हो इस टाइम का डेटा, तो हमने यहाँ पे 40,500 का देख रहे हैं जो है three sixty, three fifty six and two forty. तो ये आपको आज के लिए स्टडी के लिए ध्यान में रखना है और आप कमेंट में ज़रूर लिखना कि आपके लिए वहाँ पे BREAKOUT का लेवल कौन सा है। Thank you दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, कुछ नया सीखने को मिला होगा। Thank you दोस्तों, मिलता है नए वीडियो में। Take care, bye bye.